You always want what you can't have, and what you have you can't. Still my heart the moment I laid eyes on it.
Hi guys, welcome back to my channel. और आज की इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली बहुत ही इजी सा makeup. ये इजी सा makeup है लेकिन बहुत ही खूबसूरत लगने वाला है अगर आप ऐसा रिक्रिएट करते हो। और ये समर के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा makeup है, waterproof Makeup है, जल्दी नहीं निकलेगा आपका makeup. जिनका, जिनको बहुत ज़्यादा पसीना वगैरह आता है उनके लिए भी है। तो ये बहुत देर तक स्टे करेगा ये makeup. सारे प्रोडक्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप बाय कर सकते हो। ऑल्सो मैंने यहाँ पे इसमें साड़ी पहनी है और ये मेरी फेवरेट साड़ी है। ये मिंत्रा से मैंने जो है ख़रीदी थी। अभी तो मिंत्रा पे नहीं मिल पाएगी लॉकडाउन की वजह से, आप चाहो तो आगे आप ले सकते हो। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे अपने फेस को टोनर किया है और मैंने यहाँ पे लिया है गुड वाइब का टोनर, क्योंकि गर्मियों में आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेट हो जाती है। तो हाइड्रे हाइड्रेट करने के लिए, ग्लो लाने के लिए मैंने जो है टोनर यूज़ किया था। उसके बाद मैंने गुड वाइब का यहाँ पे जो है फेशियल ऑयल यूज़ किया है और ये गोल गोल्डन वाला फेशियल ऑयल है, क्योंकि मुझे ग्लो की बहुत ज़रूरत है, <laughs> इसलिए मैं ये ऑयल यूज़ करती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे वेट एंड वाइल्ड का यूज़ किया है प्राइमर, क्योंकि ये प्राइमर बहुत अच्छे से ग्लो प्रोवाइड करता है, इसलिए मैंने ये वाला प्राइमर यूज़ किया है। फाउंडेशन के लिए मैंने यहाँ लिया है मेबलिन का सुपर स्टे फाउंडेशन, क्योंकि गर्मियों में आपका makeup देर तक टिका रहे ऐसा कुछ फाउंडेशन आपको लेना चाहिए। और ट्रस्ट मी गाइस, ये फाउंडेशन बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होता है, अमेजिंग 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 है ये फाउंडेशन। आपको क्रीज लाइन नहीं पड़ती है, आपको बहुत देर तक स्टे करता है, आपके फेस पे waterproof भी है। तो इस तरीके से मैंने ब्रश से किया, फिर उसके बाद स्पॉन्ज की हेल्प से मैंने यहाँ पे सेट कर लिया। उसके बाद अब आती है कंसीलर की बारी। तो कंसीलर के लिए मैंने यहाँ पे पैक का कंसीलर लिया है। काफ़ी अच्छा, काफ़ी अच्छा कंसीलर होता है गाइस ये। तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा you know coverage इसकी इतनी अच्छी है। तो लोग कहते हैं गर्मियों में ज़्यादा लेयर नहीं करना चाहिए, लेकिन आप अगर ये वाला बेस ट्राई करिए, ट्रस्ट मी गाइस, आपका बेस कभी केकी भी नहीं लगेगा और बहुत ही अच्छे से गर्मियों में स्टे भी करेगा। पैक का ही मैंने यहाँ पे कॉम्पैक्ट लिया था, उसी से सब कुछ सेट कर लिया था। और पैक का कॉम्पैक्ट अमेजिंग है गाइस, अमेजिंग है। मैंने यहाँ पे एली गर्ल का लिया है कॉन्टोर शेड ब्यूटीफुल ब्रॉन्ज, और इससे ही मैं अपने पूरे फेस को अच्छे से ब्रॉन्ज मतलब कि कॉन्टोर करूँगी। और आप लोग को पता है बिना कॉन्टोरिंग मेरा makeup नहीं कंप्लीट होता है, तो इस वजह से मैंने यहाँ पे अपने पूरे फेस को अच्छे से शार्प किया है और अब इसको जो है मैं ब्लेंड कर रही हूँ कर रही हूँ। और एक बात का ध्यान यहाँ पे रखिए, अगर गर्मी में आप क्रीम कॉन्टोर कर रहे हो तो उसके ऊपर पाउडर कॉन्टोर ज़रूर करिएगा, तभी आपका जो फेस अच्छे से टिकेगा। मैंने यहाँ फेस बोल रही हूँ <laughs> तभी आपका जो है अच्छे देर तक टिकेगा बेस आपका। उसके बाद मैंने यहाँ पे ग्लैम ट्वेंटी वन का पैलेट लिया है, उससे इससे ही ब्रॉन्ज अप कर रही हूँ अपने फेस को। ब्लश के लिए मैंने यहाँ पे सिवाना का ब्लश पैलेट लिया है, बट ये पैलेट में हुडा ब्यूटी की थी, मतलब कि पैलेट सिवाना का है और जो बॉक्स है वो हुडा ब्यूटी का, क्योंकि सिवाना वाला जो बॉक्स था वो टूट गया था। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे पिंक कलर का शेड अप्लाई किया। उसके बाद ये वाला शेड लेकर अपनी क्रीज लाइन पे पहले अप्लाई करूँगी इस तरीके से। और ये जो पैलेट है makeup रेवोल्यूशन की पैलेट है, आप इस तरीके से देख सकते हो। उसके बाद ये मोव कलर लेके मैंने पूरे लिड पे अप्लाई कर लिया था, जो मैं शूट करना भूल गई थी। उसके बाद दोबारा से मैं मोव कलर लेकर अपने पूरे लिड पे इसको अच्छे से अप्लाई कर लिया है। उसके बाद सेम पैलेट की हेल्प से ये जो है हल्का क्रीम कलर है ये, और इसे अपने सेंटर लिड पे अप्लाई करूँगी इस तरीके से, आप देख सकते हो जैसे मैं कर रही हूँ इस टाइम। तो यहाँ पे मैं इस तरीके से अप्लाई कर लिया है और अब मैं इसके ऊपर अप्लाई करूँगी स्विस ब्यूटी का ग्लिटर। और ये जो ग्लिटर है बहुत ही अच्छा ग्लिटर होता है गाइस, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है ये ग्लिटर। और इसे हल्का हल्का सा लेकर अपने पूरे जहाँ पे सिल्वर वाला मतलब कि क्रीम वाला शेड लगाया था उसके ऊपर अप्लाई कर लेंगे, ताकि एक अच्छा सा शाइन आपके लिड पे आ जाए। और ये इनके सारे शेड मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं स्विस ब्यूटी के। और मैंने यहाँ पे आई लैशेज़ अप्लाई कर लिया था और अब इसे कर्ल कर रही हूँ, क्योंकि मेरी आई लैशेज़ इसमें छोटी है इसलिए मैं इसे कर्ल भी कर लेती हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पे इनर कॉर्नर को हाइड कर लिया है, आप कोई भी आईलाइनर से हाइड कर सकते हो। उसके बाद मैंने यहाँ पे मोव कलर लेके अपने लोअर लैश लाइन पे अप्लाई कर लिया है इस तरीके से। बहुत ही लाइट सा आई makeup है, जिनको बहुत हैवी makeup नहीं पसंद है आँखों का, वो ऐसा makeup लुक कर सकते हो। और अभी मैंने मस्कारा वेट एंड वाइल्ड का डबल एक्सल अप्लाई किया है ताकि मेरे नेचुरल और जो है फेक लैशेज़ एक जैसी लगे। तो ये मस्कारा भी बहुत ही अमेजिंग है। डबल एक्सल मतलब आपकी आँखों की जो पलकें हैं उसको डबल एक्सल मतलब और बड़ी बना देती है। लोअर लैश लाइन पे भी अप्लाई कर लिया है। सेम पैलेट की हेल्प से मैंने जो है हाइलाइटर अप्लाई कर लिया है। मैंने वाटर लाइन पे, आँखों की वाटर लाइन पे मैंने कुछ भी अप्लाई नहीं किया था क्योंकि मैं न्यूड रखना चाहती थी इस वजह से। उसके बाद अब लिपस्टिक है, ये है जो किसकी, हाँ पर्पल के लिप क्रॉन है। तो शेड आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और सारे प्रोडक्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके बाद वेट एंड वाइल्ड का मैंने सेटिंग स्प्रे डाला था और इसको सेट कर लिया है। और ये है मेरा final look. I hope guys कि आप लोग को मेरा लुक अच्छा लग रहा हो। अच्छा लग रहा हो तो ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, love you, bye bye.